आकाश्वणी भूपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं दीपा सिंग मुक्यमंत्री शिवराव सिंग चोहान की अदिक्षिता में आज भूपाल में राज्यमंत्री मंदिल की बैठक में कई महत्तपून प्रस्तावों को मंजूरी दी गई बैठक के बाद जिन समपर्क मंदृ और राजसरकार के प्रवक्ता नरोतम मिश्रा ने पत्रकारों को बताया कि किसानों को उनकी फसल का उचित मोले दिलाने तथा क्रिशी आयको दोगुना करने के उद्देश से मुख्यमंत्री भावांतर भुक्तान योजना 16 अक्टूबर से 257 मन्लियों में एक साथ शुरू होगी उन्होंने कहा कि जेस्टी प्रिणाली लागु होने के बाद उद्योग संवर्धन नीती 2014 में संसोधन किया गया है एंटी पीसी लिम्टेट खरगोन को 23.181 हेक्टेर सास की भूमी का आवंटन खरगोन में करने का आज केबिनेट के द्वारा नेड़े लिया है लोकी निमार विभाग के अंतरगत आने वाले पदों के लिए भी अस्ताई पदों को इस्ताई करने के वारे में मंतरी परशित के द्वारा नेर्णय लिया है प्रधान मंत्री नरींदर मोदी ने नानाजी देशमों की जन्मशताब्दी समारों का उद ribbon किया इस उसर पर श्रे मोधी ने विभिन ग्रामीड और स्थानिय विकास से जुड़ी परियोजनाओं का शुभारम किया वहीं ग्रामीड जीवन और प्रद्योगी की विशय पर आयोजित प्रदर्शनी का अवलोकन भी किया इधर मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहार ने नाना जी देश्मों की जयनती पर अपने ट्वीट संदेश में कहा कि युवाओं को राश्ट्र सेवा के लिए प्रेरीत करने वाले व्यक्तितों को हमेशा याद किया जाएगा आज अंतराश्ट्रे बालिका दिवस है संद्राश्ट्र महासभा ने दिसंबर 2011 में पूरे विश्व में बालिकाओं की अधिकारों की रक्षा और मानिता के लिए 11 अक्टूबर को अंतराश्ट्रे बालिका दिवस की रूप में घोशित किया था महिला एंबाल विकास मंत्राले द्वारा इस अपूलक्ष में 9 से 14 अक्टूबर तक बेटी बचाओं बेटी पढ़ाओं सपताह मनाया जा रहा है प्रदेश में भी इस उसर पर विभिन ने कारिक्रमों का आयूजन किया जा रहा है मोख्य मंत्री शिवराव सिंग चोहान 23 अक्टूबर को वशिंगिटन डीसी अमेरिका जाएंगे श्री चोहान को पंडित दीन द्याल फोरम के शुभारम सत्र में बत और मोख्य वक्ता आमंत्रित किया गया है ये कारिक्रम भारतिय दूतावास के सहयोग से Foundation for India and India Diaspora Studies द्वारा पंडित दीन द्याल उपाध्याई की सौवी जन्मशिताबदी के उसर पर किया जा रहा है प्रदेश को आतंग मुक्ट बनाने के लिए राजिस्तरिय समिति की कल मंत्राले में हुई बैठक में ग्रह मंत्री भूपेंडर सिंग ने कहा क्यातंकी कतिविधियों पर प्रभावी नियंत्रन के लिए आवश्यक विधेयक में संशोधन करने की जरूरत है उर्जा मंत्री पारस जैननी रतलाम जिले में स्थापित पवन उर्जा परियोजना को शास्किये भूमी आवंतित करने के नेता प्रतिपक्ष जैस सिंग के आरोप को निराधार बताया है उन्होंने कहा कि इस परियोजना को कोई भी सरकारी भूमी आवंतित नहीं की गई है प्रोदेश में सावजनिक वित्रण प्रणाली के तहट खाधियान वित्रण के लिए प्रतेग ग्राम पंचायत पर शास्किये उचित मूलिके दुकाने रहेंगी वही कुल दुकानों में एक तिहाई का संचालन महिलाओं द्वारा किया जाएगा खाधियुम आपूर्ती विभाग ने ऐसी ग्राम पंचायत जहां सावजनिक वित्रण प्रणाली राशन दुकान नहीं है उनके लिए आवेदिन आमंत्रित किये हैं प्रोदेश में वर्षा की गतिविदियों में कमी आई है अब कुछ समाचार संक्षेप में शुपरी जिले में 11 से 30 नमबर तक सोरोजगार मेलो का आयुजन किया जाएगा आगर मालवा जिले में कल किसान संगोष्टी का आयुजन हुआ होशंगबाद में प्रधानमंसरी मुद्रा यूजना के तहट जिला पंचायत में विशेश शिविर का आयुजन किया गया जिसमें लगभग 50 हितग्राहियों को रिंट दिया गया शाज़ापुर में दिवाली के तिवहार के ओ देखते वे मिलाट्री खादेपदार्थों की बिक्री को रोकने के लिए खाजी विभाग की टीम शहर के हुटेल्स में छापा मार कारवाई कर रही है दिवास में आज हस्त शिल्प स्योग शिविर का आयुजन पंचायत ग्रह सभा में किया जा रहा है इसके साथी प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ नमस्कार और बुलेटों23 बॉलेट। झाल झाल